आप सभी का स्वागत है Civil Dimensions चैनल पर। आज का हमारा टॉपिक है difference between wall mounted WC and floor mounted WC. आज हम आपको बताएंगे इन दोनों वॉशिंग सिस्टम में क्या डिफरेंस है, कौन सा डब्ल्यूसी ज़्यादा बेहतर है। साथ ही आपको बताएंगे Wall Mounted Wc और Floor Mounted Wc लगाने में कितना खर्च आता है और कुछ टेक्निकल डिटेल्स। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि आप सभी को पता है, हर घर की ज़रूरत है टॉयलेट और एक सुंदर space saving zero maintenance toilet हर किसी की रिक्वायरमेंट है। यह वीडियो आपके इंटीरियर प्रोजेक्ट या आपके नए घर के लिए कौन सा टॉयलेट बेहतर होगा यह सिलेक्शन में आपकी मदद करेगा। तो इस वीडियो को ध्यान से देखें और पूरा देखें। तो चलिए सबसे पहले दोनों में डिफरेंस देख लेते हैं। चलिए सबसे पहले wall hung toilet के बारे में जान लेते हैं। Wall hung toilet simple and classy designs में आते हैं। यह इजी टू क्लीन होते हैं। यह स्पेस सेविंग भी होते हैं। इनकी हाइट एडजस्टेबल होती है। क्योंकि इनकी हाइट एडजस्टेबल होती है इसलिए यह बूढ़े और डिसेबल्ड लोगों के लिए ज़्यादा कंफर्टेबल होते हैं। टैंक फिलिंग के वक्त शोर नहीं होता। इनका प्राइस हाई होता है। इंस्टॉलेशन और रिपेयर के लिए स्किल्ड प्लम्बर की रिक्वायरमेंट होती है। चलिए अब Floor Mounted के बारे में जान लेते हैं। इनकी इंस्टॉलेशन सिंपल होती है। यह wall hung WC की तुलना में बहुत सस्ते होते हैं। इनका रिपेयर और मेंटेनेंस ईजिली हो जाता है। यह wall hung WC की तुलना में ज़्यादा जगह लेते हैं। Wall hung WC की तुलना में Floor Mounted WC की सफाई में ज़्यादा समय लगता है। Floor Mounted WC की हाइट एडजस्टेबल नहीं होती। चलिए अब इस डिफरेंस को डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले अपीयरेंस मतलब दिखने में कैसे होते हैं। Wall hung toilet के टैंक को दीवार के अंदर फिक्स किया जाता है, जिसको बाद में ब्रिक मैसनरी और प्लास्टर से रिपेयर कर टाइलिंग या स्टोन क्लैडिंग कर दी जाती है, जिससे wall hung WC tank दीवार के अंदर ही छुप जाता है और सिर्फ कमोड या टॉयलेट बोल ही दीवार पर टंगा हुआ नज़र आता है। वहीं दूसरी तरफ Floor Mounted WC का टैंक और टॉयलेट बॉल फ्लोर पर ही रेस्ट करते हैं और विजिबल भी होते हैं। Wall hung toilets modern and minimalistic design में आते हैं। ये बाथरूम में एक कम स्पेस लेते हैं, जैसे कि नाम से ही पता लग रहा है वॉल हंग। यह फ्लोर से उठे हुए होते हैं, जिससे इनको साफ करना और इनको साफ रखना आसान होता है। वहीं दूसरी तरफ Floor Mounted WC को ट्रेडिशनल टॉयलेट के तौर पर देखा जाता है, फ्लोर में फिक्स होने के कारण इनकी साफ़ सफाई में थोड़ी दिक्कत आती है। अगर आप मॉडर्न कंटेम्प्रेरी लुक चाहते हैं तो wall hung toilet आपके लिए अच्छी चॉइस हो सकती है। और अगर Floor Mounted Wc आपकी पसंद है तो मार्केट में बहुत से अच्छे डिज़ाइंस अवेलेबल हैं जो wall hung WC को डिज़ाइन के मामले में टक्कर देते हैं। अब इन दोनों में कौन सा स्पेस सेविंग है देख लेते हैं। अगर स्पेस सेविंग की बात करें तो wall hung WC कम जगह लेते हैं Floor Mounted WC की तुलना में, क्योंकि इनके टैंक को दीवार के अंदर ही फिक्स कर दिया जाता है, पर ऐसा हर प्रोजेक्ट पर पॉसिबल नहीं होता। For example 9 inch thick wall में 4 इंच थिक टैंक को दीवार के अंदर फिक्स किया जा सकता है, पर अगर बाथरूम की दीवार 4 इंच की है तो उस केस में डब्ल्यूसी टैंक के लिए एक अलग दीवार बनानी होगी, जिसे हम लेज Wall कहते हैं। यह लेज Wall 5 से 6 इंच मोटी, 3 से 4 फुट चौड़ी और 3 से 4 फुट तक लंबी हो सकती है। इसलिए डब्ल्यूसी के सिलेक्शन से पहले बाथरूम की जिस Wall पर आप डब्ल्यूसी लगाना का प्लान कर रहे हैं उसकी Wall थिकनेस ज़रूर चेक कर लें। हो सकता है Floor Mounted WC आपके बाथरूम के लिए परफेक्ट चॉइस हो। एक wall hung WC toilet में 10 इंच तक कम स्पेस लेगा Floor Mounted WC की तुलना में, अगर उसका टैंक दीवार के अंदर ही फिक्स किया गया हो। Next is installation. Installation process की बात करें तो wall hung WC की इंस्टॉलेशन ज़्यादा खर्च आता है फ्लोर माउंट WC की तुलना में, क्योंकि wall hung WC के लिए पहले दीवार की कटिंग की जाएगी, टैंक को फिक्स किया जाएगा, फिर दीवार को रिपेयर किया जाएगा, तब जाकर टाइल और स्टोन लगाया जाएगा। इस प्रोसेस में स्किल्ड और प्रोफेशनल वर्कर की ज़रूरत होती है। वहीं दूसरी तरफ Floor Mounted WC की इंस्टॉलेशन में ज़्यादा खर्च नहीं आता, इसे सीधा फ्लोर में स्क्रू करके फिक्स कर दिया जाता है। चलिए अब कॉस्टिंग देख लेते हैं। wall hung WC की बात करें तो इसमें चार कंपोनेंट होते हैं, जिसका प्राइस कंपनी अलग-अलग चार्ज करती है। जैसे Wall टैंक 2500 से 4000 रुपये, फ्लश एक्चुएटर 1500 से 2000 रुपये, टॉयलेट बॉल 4000 से 7000 रुपये, सीट 1500 से 2000 रुपये। इसकी मटेरियल कॉस्ट कम से कम 10,000 से 15,000 रुपये के बीच में होगी। वहीं दूसरी तरफ Floor Mounted WC की कॉस्ट में पूरा सेट कंप्लीट होगा।
जो सात हज़ार से दस हज़ार के बीच में होगा। अब आपको डिसाइड करना है आपके लिए कौन सा बेटर ऑप्शन है। नेक्स्ट इज़ क्लीनिंग. अगर साफ़ सफाई के पर्सपेक्टिव से देखें तो wall hung WC को क्लीन करना आसान होता है Floor Mounted WC की तुलना में। Next is repair maintenance. Wall mount WC की बात करें तो इसकी रिपेयर और मेंटेनेंस में ज़्यादा समय लगता है क्योंकि इसका टैंक दीवार के अंदर फिक्स किया गया होता है। कई बार पूरी दीवार जिसे हम लेज Wall कहते हैं वह भी तोड़नी पड़ जाती है। Next is noise. Last but not the least, wall hung WC को लगाना एक बेनिफिट यह है कि यह फ्लश करने के बाद टैंक फिलिंग में जो आवाज़ आती है वह wall hung WC में ना के बराबर होती है, क्योंकि टैंक Wall के अंदर फिक्स किया जाता है जिससे आवाज़ बाहर नहीं आती। Floor Mounted WC में फ्लश के बाद टैंक फिलिंग में होने वाली आवाज़ तेज़ होती है जिसे आसानी से सुना जा सकता है। होप अब आप यह समझ गए होंगे दोनों टॉयलेट्स में क्या अंतर है। एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन जो मैं आपको देना चाहता हूँ वह यह है कि अगर आप चाहते हैं wall hung WC लगाना वो भी बिना कंसील्ड Wall टैंक के, तो भी पॉसिबल है। मेट्रोपोल पुश वेल्व का यूज़ करके इस सिस्टम में टैंक की ज़रूरत नहीं पड़ती, जिसे हम अपनी वीडियो में कवर करेंगे। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि आपको इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो आगे भी मिलती रहे। Thanks for watching Civil Dimensions.